Hello guys, welcome back to the channel. So आज मेरे पास है एक मिक्सिंग कंसोल यामाहा का। सो, आज हम उसका एक रिव्यू, उसका साउंड टेस्ट और उसके जो फंक्शंस है वो हम देखेंगे। सो गाइस, ये मिक्सर मेरे पास पाँच साल से है, करीब पाँच छः साल मुझे ये मिक्सर यूज़ करते हुए हो गया है। सो गाइस, ट्रस्ट मी, ये मिक्सर इतना अच्छा है। ये मिक्सर ये ये रहा, ये आपका है यामाहा का मिक्सर M G ten X U. So आज तक इसमें कोई मुझे एक सिंगल प्रॉब्लम नहीं आई। इसका अडेप्टर भी सेम जो मतलब कंपनी के साथ मुझे मिला था, ये वाला एकदम बेस्ट मिक्सर है। ये छोटा है, कॉम्पैक्ट है, आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हो। सो गाइस, मुझे ये मिक्सर उस टाइम मतलब बिफोर फाइव इयर्स ये मुझे पड़ा था अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास, फिफ्टीन या फोर्टीन होगा। सो, आज की डेट में भी शायद वही प्राइस चल रहा होगा। सो, आप इसको तो ऑनलाइन भी इसको आप देख सकते हो, तो, तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। सो, आप वहाँ से जाके इसको चेकआउट कर सकते हो। सो, अभी हम लोग चलते हैं इसका रिव्यू देखने। सो गाइस, अभी हम पहले इससे करेंगे सेटअप। यहाँ पे एक साउंड भी है, एक छोटा साउंड है, तो उसके साथ हम इसको करेंगे कनेक्ट। सो गाइस, ये इसका फ्रंट लुक है और ये इसका लेफ्ट साइड लुक जहाँ पे लिखा हुआ है यामाहा और बाकी कुछ नहीं है यहाँ पे। और ये इसका राइट हैंड साइड लुक, यहाँ भी सेम लिखा हुआ है यामाहा। और ये इसका बिल्कुल back side. So back side में आपको यहाँ पे दो आ, हुक मिलता है कि आप इसको स्टैंड में माउंट कर सकते हो, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो ये इसका अडेप्टर का जो थ्री पिन का जो इनपुट है ये वो है, और ये इसका ऑन ऑफ स्विच यहाँ पे है आपका यूएसबी 2.0। आप इसको तो एज अ साउंड कार्ड भी, मतलब एज अ ऑडियो इंटरफेस भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, अभी हम इसको करेंगे कनेक्ट। सो इसको कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे मेरे पास है एक स्पीकर जो जिसकी ब्रांडिंग है टकारा। सो इसका भी लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, टी आर एस केबल। सो एक पॉइंट जाएगा इसके स्पीकर में और दूसरा पॉइंट जाएगा इसका स्टीरियो आउट, राइट या लेफ्ट वो आपकी मर्जी है। सो मैं हमेशा डालता हूँ राइट में, तो ये घुस गया है राइट में। और या और ये मिक्सर का जो अडेप्टर है, सो यहाँ पे आपको इसको ज़रा थोड़ा ध्यान से लगाना पड़ेगा। सो इसको ऐसे करके ये ऐसे घुसेगा। सो यहाँ पे एक रिंग है, को ऐसे घुमाना है और इसको हल्का सा टाइट कर देना है। ये आपका हो गया इसके साथ कनेक्ट। सो अभी मैंने वहाँ पे वहाँ से मैंने स्विच ऑन कर दिया। यहाँ पे जो स्विच है वो हम अभी ऑन करेंगे।
सबसे पहले आपको मैं दिखाता हूँ कि इसमें आपको कितना चैनल मिल जाता है। सो बेसिकली ये एक्चुअली टेन चैनल का मिक्सर है। सो, आपको यहाँ पे पहले चार मिल जाता है, मतलब मोनो इनपुट। सो ये कॉम्बी स्लॉट्स है, लाइक आप यहाँ पे कैक्सलर भी डाल सकते हो और आप इसमें टीआरएस भी आप इसमें डाल सकते हो इन चारों में। उसके बाद यहाँ पे जो बाकी जो यहाँ पे five six seven eight nine ten, so इनको पेयर करके इनको मतलब बना दिया स्टीरियो। सो बाकी जो तीन जो आपको यहाँ मिलेंगे, ये five six seven eight nine ten, ये तीन चैनल आपका ये स्टीरियो है, मतलब आप इसको यूज़ कर सकते हो फॉर कीबोर्ड, क्योंकि कीबोर्ड में लेफ़्ट राइट का जो जैक होता है तो यहाँ पे इसको आप डाल सकते हो। इसका जो फर्स्ट चैनल है, सो सबसे पहले तो आपको यहाँ मिलता है इसका इनपुट है। सो आप यहाँ पे एक्सएलआर प्लस टीआरएस दोनों आप इसमें डाल सकते हो। और उसके नीचे आपको यहाँ मिलता है माइक और लाइन का ऑप्शन, और तो उसके नीचे आपका यहाँ पे है पैड है और एचपीएफ है। सो जो पैड है तो पैड में लिखा हुआ है ट्वेंटी सिक्स डी बी, सो ये आपका minus twenty six D B आपका ये कम कर देगा। आप आप अगर इसको ऐसे ऑन कर दोगे तो जो साउंड है वो कम कर देगा। और उसके बाद में आपका H P F, so H P F भी वही सेम काम करता है, मतलब थोड़ा सा साउंड जो है वो उसका कम कर देता है। सो ये चीज़ आपको मिल जाता है चारों चैनल में, मतलब वन टू थ्री फोर में। सो उसके बाद आपको यहाँ मिल जाता है, उसके नीचे मिलता है आपको गेन का ऑप्शन। ये जो नॉब है, ये नॉब है आपका गेन का ऑप्शन है। सो आप इसको यहाँ से इसका गेन को कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे आता है कंप्रेसर का एक यहाँ पे नॉब है। सो कंप्रेसर जो काम करता है वो जैसे वॉइस थोड़ा सा लाउड करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आते हैं three green knobs back to back. So सबसे जो पहला वाला है वो आपका है हाई, उसके बाद है मिड, उसके बाद है लो। मीन्स कि ये आपका जो हाई फ्रिक्वेंसी है, मतलब जो आपका जो ट्रेबल है, सो ये इस नॉब से होगा कंट्रोल। उसके बाद आपका जो मिड है वो आपका इससे होगा कंट्रोल, एंड उसके बाद जो लो है, लो आपका इससे होगा कंट्रोल। एंड उसके बाद आपका एक नॉब आता है इसमें एफएक्स का, मीन्स आपको यहाँ से कितना इफेक्ट आपको खोलना है, लाइक आपने अगर मतलब डिले आपने अगर यूज़ किया हुआ है। उसके बाद आपका यहाँ पे आता है एक रेड नॉब, सो ये आपका है पेन का, pan pot means left right. आपको अगर लेफ़्ट में अगर पूरा अपना साउंड देना है तो आप इसको लेफ़्ट कर सकते हो, राइट करना है तो राइट कर सकते हो, ये है। और उसके बाद यहाँ पे एक मतलब लाइट का ऑप्शन है, एक पीक का ऑप्शन है। आपका साउंड अगर ज़्यादा होगा तो यहाँ पे ये लाइट ऐसे ब्लिंक करेगा, पिक मतलब कि आप अपना साउंड अभी कम कर दो। एंड उसके बाद आपका जो मेन जो है नॉब वो है लेवल का, मीन्स आपका ये वॉल्यूम का, मतलब ये आपका मेन वॉल्यूम लेवल है इस वन नंबर चैनल का।
सो ऐसे करके आपको यहाँ पे जो चार जो आपका चैनल है जो मतलब मोनो है, सो वहाँ पे आपको ये सब सेम मिलता है। खाली आपको जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर आपको मिलता है खाली फर्स्ट और सेकंड चैनल में बस। यहाँ पे एक बटन है फैंटम, एक्चुअली फैंटम पावर है, मीन्स 48 वोल्ट प्लस 48 वोल्ट। सो ये खाली आपका काम करेगा only for this four channel, 1 2 3 4। And ये आपका तभी काम करेगा आप जब इसको as a audio interface use करोगे विद your डॉ। उसके बाद हम आते हैं तो इसके जो मतलब स्टीरियो जो चैनल्स है लाइक 5 6 7 8 एंड 9 10। उसके बाद यहाँ पे आपका आता है सबसे पहले वही सेम हाई नॉब का हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेबल। उसके बाद आपका यहाँ पे मिड का जो नॉब है वो यहाँ पे नहीं है, high frequency and the low frequency मतलब जो बेस बेस का, और उसके नीचे सेम एफ एक्स का नॉब है, और देन सेम पैन पॉट का ऑप्शन है, और उसके बाद फिर आपका ये वॉल्यूम नॉब का। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है, ये आपको ये मिलता है दोनों चैनल में। आप यहाँ पे कार सी केबल आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो अगर आपको फ़ोन चलाना है इसमें। तो ये चीज़ आपको मिलता है दो चैनल में, एक मिलता है 5 6 में और एक मिलता है 7 8 में। और उसके बाद 7 8 में भी आपका सब कुछ सेम है। और उसके बाद जो 9 10 है, तो 9 10 आप यूज़ कर सकते हो दो काम के लिए। सो एज आ, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है 9 10 प्लस USB इन। आप अगर इसको as a audio interface use करोगे तो आपको यहाँ पे ये वाला जो बटन है जहाँ पे लिखा है, आप अगर इसको ऑन करेंगे तो ये काम करेगा आपका एज अ ऑडियो इंटरफेस, और अगर आप इसको ऐसे ऑफ कर देंगे तो ये आपका काम करेगा as a single channel. So यहाँ पे आपका सबसे पहले आपको यहाँ मिलता है इसका एक डायल। सो अब ये 2 में है, अब ये 3 में आ गया, ये 4 में आ गया, 6 आ गया, 7 8। और आपको अगर ये करना है कि मुझे केट चाहिए तो आपको इसको ऐसे एक बार पुश करना है। सो और उसके नीचे आता है आपका एक फॉर द पैरामीटर, मतलब आपको कितना इफेक्ट आपको सेंड करना है। आप अगर इसको बिल्कुल कम करेंगे तो आपका इफेक्ट कम जाएगा, बीच में करेंगे तो इतना जाएगा। तो ये इसका वो है। इसके साइड में इसका एक लेवल इंडिकेटर है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे 24 यहाँ पे इफेक्ट है। सो ये जो मिक्सर है MG10XU, actually ये दो वेरिएंट में आता है। एक आता है MG10, सो वो होता है कि मतलब विदाउट द इफेक्ट, और आपका ये दूसरा आता है MG10XU जो अभी हम आज इसका मतलब रिव्यू कर रहे हैं। सो यहाँ पे आपको 24 इफेक्ट मिलता है। इसमें सबसे पहला जो है वो लिखा हुआ है reverb हॉल 1।
उसके बाद है reverb हॉल टू। उसके बाद आपको यहाँ पे आता है एफेक्ट रिटर्न, मतलब आप कितना इफेक्ट मतलब देना चाहते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे आपका आता है एक बटन, ये है आपका FX on off master level. So ये जो रेड नॉब है, सो ये इसका मास्टर साउंड है। ओके, सो एंड उसके बाद इसके ऊपर जो एक नॉब है ये आपका है मतलब मॉनिटर और फ़ोन्स का, मतलब सो सो यहाँ पे जो ऑप्शन है फ़ोन्स का, ये एक मतलब नॉब है। सो फ़ोन्स मतलब हेडफोन। सो आप यहाँ पे एक हेडफोन डाल के अपना मिक्सिंग वगैरह कर सकते हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पे इसका वॉल्यूम मिला हुआ है। एंड यहाँ पे एक ऑप्शन है म्यूट का, तो आप इसको मतलब म्यूट भी कर सकते हो इससे। यहाँ पे आप दो मॉनिटर एंड यहाँ पे भी आप दो साउंड। सो ये आपका एक्सएल का आउट है, मतलब आप यहाँ पे दो आउट डाल सकते हो। हमने जो अभी किया हुआ है कनेक्ट, सो ये आपका है T R S cable and यहाँ पे जो है ये आपका है XL out. So XL out से भी हम अपना काम कर सकते हैं। सो ऑलमोस्ट सब यहाँ पे हमने कंप्लीट कर दिया है।